ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आपका CNEWS Bharat में। रायबरेली जिले में लगातार चोरों का आतंक जारी है। इसी क्रम में चोरों ने खंड शिक्षा अधिकारी के कार्यालय का ताला तोड़कर कार्यालय में रखा हजारों कीमत के दो मॉनिटर और सीसीटीवी कैमरे का डिवाइडर पार कर दिया। वहीं चोरों की घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने सीसीटीवी कैमरे में कैद आरोपी को गिरफ्तार किया, लेकिन जांच पड़ताल कर उसे छोड़ दिया। आपको बता दें कि गदागंज थाना क्षेत्र के दीनशाह गौराखंड शिक्षा अधिकारी कार्यालय में 12 सितंबर की रात को चोरी हो गई थी। सुबह जब शिक्षा विभाग के कर्मचारी कार्यालय पहुंचे तो देखा कि कार्यालय का ताला टूटा पड़ा है और सीसीटीवी कैमरे की डिवाइडर और कार्यालय में रखा मॉनिटर चोरी हो गया। तत्काल कर्मचारी ओम प्रकाश के द्वारा पुलिस को घटना की जानकारी दी गई। मौके पर पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और जांच पड़ताल की। बाद में सीसीटीवी कैमरे की फुटेज चेक किए गए तो उसमें विभाग के कर्मचारियों ने वीडियो में दिख रहे युवक की पहचान की और बताया कि युवक बिन्नावा गांव का रहने वाला पीयूष है और वह माध्यमिक विद्यालय में अनुचर के पद पर तैनात है। बाद में पुलिस ने अनुचर पीयूष को गिरफ्तार कर लिया और उसे थाने पूछताछ के लिए ले आई और पूछताछ करने के बाद उसे छोड़ दिया। वहीं थाने पर आकर विभाग के कर्मचारियों के द्वारा तहरीर दी गई। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि चोरी की घटना के एक सप्ताह बीत जाने के बाद भी पुलिस अभी तक चोर को गिरफ्तार नहीं कर सकी है। वहीं जब इस मामले पर एबीएसए सत्यप्रकाश सिंह से बात की गई तो उन्होंने फोन पर बताया कि विभाग के कर्मचारी के द्वारा तहरीर दिलाई गई थी और मामले पर पुलिस जांच पड़ताल कर रही है। वहीं जब इस पूरे मामले पर थाना प्रभारी राकेश चंद आनंद से फोन के द्वारा बात की गई तो उन्होंने चौंकाने वाली बात कही और कहा कि कोई चोरी नहीं हुई थी, उनका आपस में मनमुटाव था और कोई तहरीर नहीं दी गई। दोनों पक्षों ने आपस में सुलह समझौता कर लिया था। उसके बाद विभाग के कर्मचारी से बात की गई तो कर्मचारी ओम प्रकाश ने बताया कि कोई समझौता नहीं हुआ, कार्यालय से सामान चोरी हुआ है, लेकिन अब पुलिस पूरे मामले पर गोलमाल कर रही है।
हुई आज?
आज बीआरसी पे चोरी हुई है अज्ञात के द्वारा।
हम्म।
ताला तोड़ने तोड़े गए हैं दो। एक जो है वो जहाँ पे हमारी पुस्तकें आती हैं वहाँ पे और खंड शिक्षा अधिकारी कार्यालय का मेन गेट।
अच्छा क्या क्या गया है?
दो टीएफटी गई हैं, एक चार्जर गया है।
लगभग कीमत क्या रही होगी उनकी?
कीमत तो विभाग द्वारा जो निर्धारित रही हो, लेकिन अधिक है, पच्चीस तीस हज़ार की चोरी हुई है लगभग।
ठीक। पहचान में नहीं आ रहा युवक?
नहीं, अभी देखे जा रहे हैं वीडियो, अभी पहचान नहीं मिला है कौन है।
रायबरेली से cnews संवाददाता आशीष मौर्य की रिपोर्ट। जाहिर है सबसे बड़ी बात यह है कि एबीएसए के कार्यालय में चोरी की घटना कारित की गई है और शिक्षा विभाग के कर्मचारी द्वारा तहरीर देने की बात भी कही जा रही है, लेकिन थाना प्रभारी राकेश चंद आनंद के द्वारा जिस तरीके से चौंकाने वाली बात कही जा रही है उससे साबित हो रहा है कि दोनों अधिकारियों में सच कौन बोल रहा है। इन दोनों अधिकारियों के बयान पर ध्यान दें तो लगता है कि ये चोरी प्रायोजित है और या फिर थानेदार ने आरोपी से ही साठगांठ कर उसे छोड़ दिया है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.